प्यारे बच्चों, आज आपके लिए हम एक लाए हैं स्टोरी। स्टोरी का टाइटल है Anne of Green Gables. Writer हैं मॉड मोंटेगोमरी। ये class 6 का है। स्टोरी जब स्टार्ट करें उससे पहले कुछ वर्ड्स आपको बता देते हैं ताकि समझने में बहुत ही आसानी होगी, अच्छा होगा। सोरल, सोरल का मतलब होता है कि भूरा या लाल रंग, और यहाँ पे मेयर लगा हुआ है। इस मेयर का मतलब होता है घोड़ी, यानी लाल और भूरा रंग की एक घोड़ी। इस स्टोरी में यह एक घोड़ी जो है वह बग्घी में लगी हुई है, बग्घी को खींच रही है। बग्घी मतलब होता है टमटम या घोड़ा गाड़ी उसको बोलते हैं। सिंगल्स, सिंगल्स का मतलब होता है तख्ता, तख्ता लकड़ी का तख्ता होता है जो पलंग या चौकी में आप लगे हुए देखते हैं। इनकाउंटर्ड, इनकाउंटर्ड का मतलब होता है मिलना। नोवा स्कोशिया, नोवा स्कोशिया एक जगह का नाम है, यह कनाडा में पड़ता है। अब हम स्टोरी स्टार्ट करते हैं। यदि आपको पसंद आता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब आपको करना चाहिए। मैं तो ऐसे सामान्यतः वीडियो में कुछ नहीं बोलते हैं, बस आपको ध्यान रखना चाहिए। अब स्टोरी स्टार्ट करते हैं। Matthew Cuthbert and the sorrel mare jogged comfortably over the 8 miles to Bright River. करा है कि मैथ्यू कटवर्ट और जो भूरे और लाल रंग की घोड़ी है वो बग्घी को लेकर के आराम से ये 8 किलोमीटर नदी के किनारे किनारे वह ब्राइट रिवर स्टेशन के ओर जा रही है। When he reached Bright River station the long platform was almost desert. जब यह मैथ्यू कटवर्ट जो है वह स्टेशन पर पहुंचते हैं और पहुंचने के बाद वो देखते हैं तो पूरा का पूरा स्टेशन जो था पूरा खाली था, एकदम वीरान पड़ा हुआ था जगह। The only living creature in sight being a girl. उस जगह पर एक ही और एकमात्र जीवित प्राणी था, वह लड़की जैसी दिखती थी। Who was sitting on a pile of Shingles at the extreme end. वह एक तख्ते का जो ढेर लगा हुआ है उसके अंतिम छोर पर वह बैठी हुई है। Matthew encountered the station master and ask him if that 5:30 train would soon be along. Matthew station master के पास जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि साढ़े पाँच बजे वाले जो गाड़ी थी वह जल्द ही आने वाली है। The 5:30 train has been in and gone half an hour ago. Answer brisk official. एक ब्रिस्क मतलब होता है फुर्तीला। एक फुर्तीला ऑफिशियल है जो कहता है कि साढ़े पाँच बजे वाली गाड़ी आई और चली भी गई आधा घंटा पहले। But there was a passenger dropped off for you. लेकिन आपके लिए एक यात्री को ड्रॉप कर दिया गया है, यहाँ पे छोड़ दिया गया है। ए लिटिल गर्ल, वो छोटी सी लड़की, she is sitting about sitting out there on the shingles. वह जो लकड़ी का तख्ता का ढेर लगा हुआ उसके ऊपर में वहाँ पे बैठी हुई है। मैथ्यू सेड, सेड मैथ्यू यानी सेड कहते हैं I am not expecting a girl, मैं एक आ, लड़की की आशा नहीं कर सकता हूँ। It is a boy I have come for. कह रहा है यहाँ पे कि मैं तो एक लड़का, वह एक लड़का हो, है जिसको मैंने अपने पास बुलवाया है। He should be there, वही वहाँ पर हो सकता है। Mrs Alexander Spencer was to bring him over from Nova Scotia for me. Mrs Alexander जो है वह उसको बुला करके वो उसको लाए होंगे मेरे लिए। आगे कह रहा है गैस, गैस मतलब होता है अनुमान लगाना। There is some mistake he said, यानी ये स्टेशन मास्टर बोल रहा है हो सकता है अनुमान लगाओ कि तुमसे कुछ गलतियाँ हो गई होगी। Mrs Spencer came off the train with the girl and gave her into my charge. Mrs Spencer जो है वह लड़की के साथ में आए ट्रेन में और मुझे चार्ज दे करके मेरे हाथों सौंप करके वह चले गए। सेड you, और वही मिसेस जो स्पेंसर है वही कहते हैं, कह गए हैं, you and your sister were adopting help from an orphan asylum.
And that you would be along for her presently. वो कह गए हैं कि तुम और तुम्हारी बहन जो है को एक ऑर्फन यानी अनाथ आश्रय से एक किसी को मदद करने के लिए तुम वहाँ से एडॉप्ट किए हो, उसको गोद लिए हो। That you would be along for her presently, और जल्द ही उसको लेकर के उसकी सहायता करोगे। Matthew grounded grounded as he turned about and shuffled gently down the platform towards her. Matthew कराहते हुए, ग्राउंड मतलब होता है कराहना, थोड़ा शरीर में जो थकान होती है ना या चिंता के कारण वो कराहते हुए ही टर्न, वो घूमे, अबाउट एंड सफल्ड यानी पैर खींचते हुए ठीक ठाक चलते हुए और वो लड़की की तरफ प्लेटफॉर्म पर जो बैठी हुई है उसकी तरफ बढ़ते चले गए। She had been watching him, वह जो लड़की थी इनको बड़ा गौर से देख रही थी। Ever since he had passed, जब तक वह वहाँ तक पहुँचने गए तब तक वह देखती रही। Her and she had her eyes on him now, और वह इनको तब तक देखती रही इनकी टकटकी लगा करके जब तक यह वहाँ पे नहीं पहुँच गए। A child of about eleven, एक लड़की, एक बच्चा जो ग्यारह ग्यारह साल की होंगे। Garbed in a very short, garb मतलब होता है पहनना, वो छोटी कपड़ा पहनी हुई थी। वेरी टाइट, वो टाइट था बहुत ही, टाइट का मतलब क्या होता है कसा हुआ। Very ugly dress of yellowish grey wincey, wincey का मतलब होता है कि ऊनी और जो सूती का मिश्रण होता है उससे बना हुआ जो कपड़ा है वह पहनी हुई है। उसका कलर क्या है, येलोइश ग्रे, यानी वो जो लड़की है वह छोटी कपड़ा पहने हुई थोड़ा टाइट है, वेरी अगली थोड़ा कुरूप भी है, देखने में उतना अच्छा नहीं लग रहा है। येलोइश ग्रे यानी पीला और पीला और भूरा कलर का वो कपड़ा पहनी हुई है। She wore a faded brown sailor hat, वो जो है एक टोपी भी पहन रखी है। फेडेड मतलब होता है फीका और ब्राउन मतलब होता है भूरा, फीका भूरा कलर का एक टोपी भी पहन रखी है। बीनीथ द हैट, टोपी के नीचे से एक्सटेंडिंग डाउन हर बैक, उसके पीछे की तरफ वेयर टू ब्रेड्स, ब्रेड्स मतलब होता है चोटियाँ, ऑफ वेरी थिक, मोटी सी चोटियाँ निकली हुई है और उसके नीचे की तरफ जा रही है। डिसाइडली रेड हेयर, ऐसा लगता है कि वह रेड जो है बाल है।
हर फेस वाज स्मॉल, उसका जो चेहरा था बहुत छोटा था, वाइट एंड थिन, उजला और पतला। Also so much freckled, freckled, freckled मतलब होता है कि चित्तेदार, फ्रैंकल्ड मतलब होता है चित्ते पड़े हुए। हर माउथ वाज लार्ज, उसकी जो मुंह थी लार्ज यानी बड़ा थी। एंड सो वेयर, इसके बारे में और कुछ आगे बता रहा है कि सो वेयर हर आइज, और उसकी आंख भी वैसा ही यानी बड़ी थी। आगे कह रहा है which looked green in some lights, कुछ जब लाइट आता था, कुछ प्रकाश आता था, उसमें उसकी आंखें जो थी ग्रीन दिखती थी। And moods and grey in others, और दूसरी तरफ भी उसकी जो मूड थी, उसकी जो, अ, मनोदशा थी वैसा ही दिख रही थी। यहाँ पे मूड्स, मूड्स का मतलब है कि उसकी मनोदशा, और ग्रीन होना, ग्रीन मतलब कोई खास अच्छा नहीं होना, उसको ग्रीन बोलते हैं। सी स्टूड अप, वह खड़ी हुई। Grasping with one thin brown hand the handle of a shabby old fashioned carpet bag, the other she held out to him, out to him. कह रहा है यहाँ पे ग्रास्पिंग मतलब होता है जोर से पकड़ना, जोर से पकड़ना। एक के बैग यानी उसके पास जो बैग है ओल्ड फैशन है, बहुत ही पुराना एक बैग है उसके पास में, और उसको जोर से पकड़ी हुई है। उसका कलर है ब्राउन हैंडल, यानी brown handle, hand the handle of a shabby, यानी सेबी मतलब होता है पतला सा, पतला सा उसमें हैंडल लगा हुआ है जिसको वो जोर से पकड़ रखी है पुराना सा बैग में। द अदर, दूसरी तरफ, she held out to him, वह दूसरी तरफ यानी उसको पकड़ते हुए, आ, उसकी तरफ बढ़ रहे हैं, थोड़ा आगे बढ़ करके उसकी तरफ आगे आगे बोल रहे हैं। वह लड़की बोलती है I suppose you are mister Matthew Cuthbert of the Green Gables. मेरा मानना है कि आप मैथ्यू ग्रेव्स ग्रीन ग्रेव्स से आए हैं। She said in a peculiarly, peculiarly मतलब होता है कि अजीब व गरीब या अजनबी सी आवा क्लियर, लेकिन अजनबी सी है लेकिन बिल्कुल साफ साफ है। स्वीट voice यानी मीठी सी आवाज़ में वो कहती है कि आप Matthew Cuthbert of Green Gables हैं। I am very glad to see, मुझे आपको, आपसे मिलकर काफ़ी खुशी हुई। I was beginning to be afraid you were not coming for me and I was imagine all the things that might have happen to prevent you. कह रहा है यहाँ पे कि मैं शुरुआती दौर में बहुत डरा हुआ सा था, you were not coming to, क्योंकि आप नहीं आएँगे। एंड I was imagine, और मैं कल्पना कर रहा था ये सारी वस्तुएँ that might have happen to prevent you, और ये सारी जो घटनाएँ हैं, ये सारी जो वस्तुएँ हैं, ये आपकी रक्षा करेंगे, आपकी बचा, आपको बचाएँगे। I had made up my mind, मैंने अपने दिमाग में माइंड मेकअप कर चुका था, यानी अपने दिमाग में योजना बना चुके थे। That if you didn't come, यदि आप नहीं आते हो, फॉर मी टू नाइट, इस रात्रि आप मुझे लेने के लिए नहीं आते हो। आई हैड गो डाउन, मैं नीचे जा करके द ट्रैक टू, जो ट्रेन का ट्रैक होता है उस ट्रैक पर चलते हुए आगे चल के एक पेड़ है उसके बारे में यहाँ बता रहा है। The track to that big wild cherry tree, आगे चल के एक चेरी ट्री है, to the bend and climb up, और वो जो झुका हुआ है उसके ऊपर चढ़ जाऊँगी। चढ़ने के बाद क्या होगा, into into it to stay all night, और उसी पर चढ़ करके रात में उसी पर सो करके बिताएँगे। I wouldn't be a bit afraid, मैं मुझे उस पर थोड़ा भी डर नहीं लगेगा। And it would be lovely to sleep in a wild cherry tree all white with bloom in the moon moonshine, यानी जो रात में जो चंद्रमा है वो चमकेगी, ये जो खिला हुआ चेरी है, जो खिला खिला सा चेरी है, इसमें उजला प्रकाश आती रहेगी और मैं इस पर बहुत आराम से सोता रहूँगा। डोंट यू थिंक, ऐसा सोच, ऐसा नहीं सोचते हो? यू कुड इमेजिन, आप कल्पना करो, you were dwelling in marble halls, ऐसा मान लो, ऐसा कल्पना कर लो कि आप एक मार्बल का जो बना हुआ हॉल होता है उसके ऊपर, उसके अंदर में आप घर बना करके सोए हुए हैं। ड्वेलिंग मतलब होता है आवास होता है, उसमें आवास बना करके सोए हो। कुडंट यू, क्या ऐसा नहीं सोचते हो? And I was quite sure, और मैं यह निश्चित था, you would come for me, कि आप निश्चित रूप से आएँगे, मी द मॉर्निंग, सुबह तक आप निश्चित रूप से मुझे लेने के लिए आएँगे। If you didn't tonight, यदि इस रात में नहीं आते हो तो आप निश्चित रूप से सुबह तक आओगे। Matthew had taken the scrawny, scrawny का मतलब होता है पतला।
स्क्रॉनी का मतलब होता है पतला। Little hand awkwardly in his, यानी वो अपने हाथ में जैसे तैसे, उसका जो लड़की का जो हाथ था ना बहुत पतला, और, और उस हाथ को जो है ना मैथ्यू जो है वह जैसे तैसे पकड़ते हैं। देन उसके बाद the and there he decided he would take her home, और उसके बाद वह निर्णय लेते हैं कि उसको हम अपने घर ले जाएंगे। नॉट अनदर वर्ड से, उसके बाद से एक भी शब्द तब तक नहीं बोली, अनटिल तब तक नहीं बोली है जब तक they had left the village, जब तक वह गांव नहीं पहुंच गई है। And we are driving down a steep little hill. Steep मतलब होता है ढलान होता है। वो पास में जो एक ढलान है, हिल के बगल में छोटा सा हिल है, उसके बगल में जो ढलान है उस पर वो ड्राइविंग कर रहा है, गाड़ी को आगे बढ़ाया जा रहा है। The child put out her hand, जो बच्ची थी अपने हाथ को निकाल करके, and broke off a branch of wild plum, plum tree है, वाइल्ड प्लम ट्री है, उस यानी बग्गी में से अपना हाथ निकाल करके एक ट्री का जो है ना शाखा उसको तोड़ लेती है। That brushed against the side of the buggy, यानी बग्गी के दूसरी तरफ जा करके और उससे मुंह धोना शुरू कर देती है। इजंट दैट ब्यूटीफुल, क्या वह सुंदर नहीं है? What did that tree leaning out from the bank all white lacy make you think of, she asked. कह रहा है यहाँ पे what did the tree, what did, वह ट्री कैसा होता है, leaning out from the bank, यानी किनारे में से, यानी छिलका, वो जो प्लम्प ट्री का जो शाखा तोड़ रखी है छोटा सा, उसको दतमन बना करके उसको जो है ना ब्रश कर रही है, मुंह धो रही है, और उसी में से जो छिलका है उसको छील करके वह एक तरफ से चाट रही है और वो पूछ रही है कि व्हाट डिडंट दैट ट्री, वह कौन सा ट्री है। सी आस्क, ऐसा हुआ पूछती है और आगे बढ़ती जा रही है। वेल नाउ, ठीक है अब। डूनो सेड मैथ्यू, मैथ्यू कहता है डूनो, डूनो यहाँ पे D U double N O जो लिखा हुआ है, डूनो का मतलब होता है डोंट नो।
कहता है कि अच्छा है, अब ये नहीं जानते हैं, ये हम नहीं जानते हैं। Why a bride, of course a bride all in white with a lovely misty veil. I have never seen one but I can imagine what she would look like. यहाँ पर समझिए, why a bride, why क्यों एक दुल्हन जो है, ए ब्राइड मतलब होता है, ब्राइड मतलब होता है दुल्हन, एक दुल्हन ऑफ कोर्स क्यों नहीं, एक दुल्हन जो होता है, a bride all in white with a lovely misty veil, veil मतलब होता है घूंघट, यानी एक जो दुल्हन होती है एक घूंघट में, मिस्टी मतलब होता है कि धुंधला, मिस्टी मतलब होता है धुंधला, धुंधला सा एक घूंघट में एक दुल्हन होती है। I have never seen, मैं आज तक नहीं देखा। वही लड़की ही बोल रही है कि एक दुल्हन जो होती है वह एक घूंघट के पीछे छिपी रहती है, उसका जो कपड़ा होता है वाइट होता है, उजला सा घूंघट के पीछे छिपी हुई, हुई रहती है। I have never seen, never seen one, मैंने ऐसा कभी नहीं देखा है। बट I can imagine, लेकिन मैं कल्पना कर सकता हूँ what she would look like, कि वह किस तरह दिख रही होगी। I don't ever expect, और ऐसा भी मैं एक्सपेक्ट नहीं करता हूँ, आशा नहीं करता हूँ कभी भी, to be a bride myself, मैं कभी दुल्हन बन पाऊँगी। I am so homely, मैं इतना ऑर्डिनरी लड़की हूँ। ऑर्डिनरी का मतलब होता है, होमली का मतलब होता है ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी का मतलब ये होता है कि साधारण, बिल्कुल ही साधारण लड़की हूँ। Nobody will ever want to marry me, कि कोई आदमी मुझसे शादी नहीं करना चाहेगा। Unless it might be a foreign missionary, यहाँ तक कि जो विदेशी मिशनरी होते हैं, विदेशी जो चर्च लोग जो ईसाई लोग होते हैं, वो भी मुझसे शादी नहीं करना चाहेंगे। ओह there are a lot of more cherry tree, ओह यहाँ कितने ढेर सारे चेरी ट्री है। ऑल इन ब्लूम, सारे के सारे खिले हुए हैं। This island is the bloomingest place, ये जगह लगता है कि खिला खिला सा जगह है। I just love it already, मैं इसे बहुत प्यार करता हूँ। And I am so glad I am going to live there, मैं यहाँ पे काफ़ी खुश हूँ, बहुत ही प्रसन्न हूँ क्योंकि मैं वहाँ जा रहा हूँ रहने के लिए। I have always heard that Prince Edward Island was the prettiest.
मैं हमेशा यह बात सुना हूँ कि प्रिंस एडवर्ड आइसलैंड जो है बहुत ही सुंदर जगह है। इन द वर्ल्ड, पूरे दुनिया में। एंड यूज टू इमेजिन, और ऐसा कल्पना किया होगा मैं, आई वाज लिव देयर, कि मैं वहाँ पे रहता हूँ। But I never really expected I would, मैं कभी आशा नहीं किया था कि मैं वहाँ पर हूँगा। मैं यहाँ पे पीछे कह रहा है कि मैं ऐसा इमेजिन किया था कि मैं वहाँ रहता हूँ, लेकिन मैं, मुझे ऐसा आशा न थी कि मैं वहाँ जाकर भी रहूँगा। इट इज़ डिलाइटफुल, यह बहुत ही सुंदर बात है, बहुत सुंदर चीज़ है। When your imagination come true, और ये आदमी कह रहा है, मैथ्यू कह रहा है, ये तो बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि आपका इमेजिनेशन जो था, आपकी जो कल्पना है, आपका जो सपना था, सच हुआ, हुआ कि नहीं, इजंट इट, हुआ कि नहीं। But those red roads are so funny. अब ये लड़की शायद लड़की बोल रही है, लेकिन वह जो रोड है, वो जो सड़क है, बहुत ही फनी था, बहुत ही, अ, रोचक था। कौन सा ये रेड रोड है, यानी सड़क के जो है ना, सड़क जो बना हुआ है बिल्कुल लाल से बना हुआ है, उस रोड के बारे में बता रहा है कि बहुत ही रोचक था। When we got into the train at Charlottetown, जब मैं चार्लोटी टाउन में ट्रेन में चढ़ा उससे पहले, and the red road began to flash past, I asked Mrs Spencer what made them. यहाँ पे पूछ रहा है कि जब चार्लोटी ट्रेन में ये चढ़ने के लिए आ रहा था तो शुरुआती दौर में वहाँ पे देखा कि लाल सड़क बना हुआ है और उसकी जो मेमोरी थी ना पास्ट की तरफ ले गया, यानी अपने जो पास्ट बीता हुआ कल है उसकी तरफ उसको ले गया कि काश ये कैसे अपन कैसा बना होगा। यही बात जो है मिसेस स्पेंसर से वो लड़की उससे पूछती है, कब, जब चार्लोटी ट्रेन पर वो चढ़ने के लिए आती है। Red and she said she didn't know and for pity's sake not to ask her any more question. कह रहा है यहाँ पे कि रेड यानी मिसेस स्पेंसर से जो बात पूछता है कि रेड कैसे बना, तो वो जवाब देती है, मिसेस स्पेंसर जो है वो जवाब देती है आई डिडंट नो, मैं नहीं जानता हूँ, एंड फॉर पिटीज, और उसकी दया के खातिर, पिटी मतलब होता है दया, उसकी दया के खातिर not to ask her any more question, तो उसकी दया के खातिर यानी वो जो टीचर है मिसेस स्पेंसर और ये लड़की है तो वो गुस्सा ना कर जाए इसके खातिर वह दोबारा और ज़्यादा क्वेश्चन उनसे नहीं पूछी।
She said, वो कही, I must have ask her a thousand already. वह कहती है कि तुम अवश्य रूप से जो है ना, आई, मैं अवश्य रूप से उनसे हजारों बार पूछ सकता हूँ। आई सपोज, मैं कल्पना करता हूँ, आई हैड टू, कि मैंने ढेर सारा पूछा होगा। But how are you going to, यहाँ पे टी यू नहीं होगा, to find out about things if you don't ask question. मैंने मान लिया, मैंने मान लिया कि मैं ढेर सारा क्वेश्चन पूछा होगा, ढेर सारा पूछा होगा, लेकिन जब तक आप किसी को क्वेश्चन नहीं कर लेते हैं, किसी से प्रश्न पूछ नहीं लेते हैं, तो कैसे आप किसी वस्तु के बारे, बारे में जान पाइएगा, ऐसा वो लड़की बोलती है। And what does make the road red, और क्या रोड रेड को, यानी ये जो सड़क है इसको लाल कौन बनाता है, कैसे बनाता है? वेल नाउ, अच्छा है, अब अच्छा है, I don't know, I don't know said Matthew. Matthew Matthew फिर ये कहते हैं अब अच्छा है, और I don't know, मैं भी नहीं जानता हूँ। Isn't it splendid to think of all the things there are to find out about. कह रहा है इजंट इट, क्या ऐसा नहीं हो सकता है, स्प्लेंडिड इतनी सुंदर है, to think of all things इतनी सारी चीज़ें कितनी सुंदर है, there are to find out about, इसके बारे में कुछ जानने की प्रयास नहीं कर सकते हैं। It just makes me feel glad to be alive. कह रहा है इट जस्ट मेक्स, यह हमको बनाता है, हमको प्रफुल्लित करता है, ऐसा महसूस होती है जीवित रहने के लिए, यानी अलाइव होता है कि जीवित रहना। It is such an interesting world, it is such as, यह जो दुनिया है वाकई में बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही रोचक है। It wouldn't be half so interested if we know all about everything would it. कह रहा है it wouldn't be half so interesting, यह आधा भी नहीं हो सकता है, if we know all about everything, यदि हम सारे चीज़ के बारे में जान जाए उसके आधे के बारे में भी हम नहीं पहुंच पाएंगे, वुड इट, ऐसा हो सकता है। Matthew much to his own surprise, Was enjoying himself like कर है यहाँ पे Matthew much to his own surprise. Matthew जो था वो काफ़ी आनंदित था, वो अपने आप में वाज एंजॉइंग हिमसेल्फ, वो खुद ब खुद काफ़ी एंजॉय कर रहा था उससे बातचीत करके। उस लड़की जो बैठी हुई है उससे बातचीत जो हो रही है उसको बातचीत करते हुए काफ़ी एंजॉय कर रहा है खुद को। Like most quiet folks like talkative people when they were willing to do the talking themselves and did not expect him to keep up his end of it. ऐसा इसलिए खुश है, लाइक मोस्ट क्विट फॉक्स, यानी गांव के लोग जो ग्रामीण लोग होते हैं वे बतूनी होते हैं, हमेशा बहुत सारे बातचीत करते रहते हैं। व्हेन दे वेयर विलिंग, जब उनकी इच्छा होती है तो बहुत सारी बातचीत करते रहते हैं। टू डू टॉकिंग यानी वो खुद से खुद बातचीत करते रहते हैं। And they did not expect, और ये कभी आशा नहीं करते हैं कि थोड़ा देर शांत भी हो जाएं ताकि दूसरे को बोलने का मौका मिले, ऐसा कहने का मौका नहीं देते हैं। I guess you are feeling pretty tired and hungry, Matthew ventured to the say at last. अंतोगत्ता हिम्मत करके, वेंचर्ड मतलब होता है हिम्मत करके, अंतोगत्ता हिम्मत करके वह कहते हैं कि आप जो है ना काफ़ी थके हुए और भूखा महसूस कर रहे होंगे। But we haven't very far to go now, only another mile. लेकिन हम लोग जो है ज़्यादा दूर अभी तक नहीं आए हैं, बस अभी दूसरे ही माइल में यानी दो ही किलोमीटर, दो ही माइल में प्रवेश किए हैं। They had founded a curve in the road. वो उन्होंने एक पाया कि वहाँ पे कर्व यानी घुमा हुआ सा जगह है। And found themselves in a avenue. Avenue का मतलब होता है कि दोनों तरफ से पेड़ लगा हुआ है और पेड़ इतना झंखार है, इतना बड़ा है कि दोनों का पेड़ का जो पत्ता है और टहनियाँ है दोनों ऊपर आकर के सट जाता है, और जब दोनों आके सट जाता है उसको एवेन्यू बोलते हैं। यानी सड़क पे थोड़ा भी सूरज का रोशनी नहीं आ पाता है, वहाँ पे एवेन्यू कहते हैं। और उन्होंने पाया कि सामने एवेन्यू है, यानी ऊपर की ओर पूरा का पूरा ढका हुआ है। It was a stretch of road four और फाइव हंड्रेड यार्ड्स लॉन्ग। और जो एवेन्यू था लगभग 400 से चार से 400 से 500 यार्ड जो है ना लंबा था, पूरा फैला हुआ था। Completely arched over with huge, ऐसा लग रहा था पूरा एकदम ऊपर से एक छतनुमा बनाया हुआ है, छत डाले हुए हैं, यानी तिरपाल ऊपर से डाले हुए हैं कि थोड़ा भी उधर से रोशनी तक भी ना आ पाए, उस तरीके से वो बना हुआ था। voice स्प्रीड, वाइड स्प्रीडिंग, पूरे चौड़ी तरह, चौड़े जो है ना, चौड़े ढंग से पूरा फैला हुआ था। Apple tree planted years ago by a eccentric old farmer. कह रहा है आगे कि वो जो प्लांट है वह एप्पल का प्लांट है और यह बहुत दिनों पहले उसको लगाया गया था। वह एक सन की, इसेंट्रिक मतलब होता है सन की ओल्ड फार्मर, एक कोई सन की, आ, जो है एक बूढ़ा फार्मर था, किसान था, उन्होंने ही ये सारे कुछ लगाए थे। ओवरहेड यानी सर के ऊपर was one long canon canopy, canopy of snowy fragrant bloom. Canopy मतलब होता है छतदार। ओवरहेड यानी सर के ऊपर was a log long canopy यानी छतदार ऊपर से ऊपर से बना हुआ है स्नोई फ्रेग्रेंट ब्लूम, यानी स्नोई मतलब होता है कि बर्फीला, फ्रेग्रेंट ब्लूम, फ्रेग्रेंट मतलब होता है आपको सुगंधित है, और ब्लूम मतलब होता है खिला खिला सा, यानी यहाँ पे कह रहा है कि बर्फीली जो सुगंध है खिला खिला सा, उसके ऊपर से ये छतनुमा बनाए हुए है। Below the boughs, below the boughs मतलब, बाउज मतलब होता है टहनियाँ, यानी टहनियों के नीचे में the air was full of purple twilight, twilight and far ahead a glimpse of painted sunset sky shone like a great rose window at the end of a cathedral aisle. कह रहा है यहाँ पे जो झुकी हुई टहनियाँ थी उसके नीचे में एकदम पर्पल ट्विलाइट, पर्पल की जो रोशनी थी एकदम प्रकाशित हो रही थी ढेर सारा। अहेड ग्लिम्स और चमक रहा था, पेंटेड जैसा लग रहा था कि पेंटेड सनसेट, यानी सनसेट जो सन जो है डूब रहा है और वो इसका पेंट किया हुआ है, इसका सोन और आसमान जो चमक रहा था, एक ग्रेट रोज विंडो, और जो लग रहा था वहाँ पे कि आसमान जो है एक विंडो है और वहाँ पे ढेर सारा बहुत सारा रोज खिला हुआ है। At the end of a cathedral aisle, cathedral aisle का मतलब होता है जो वहाँ पे गिरजाघर है ना, उसके पास में और सड़क के किनारे, यानी दोनों के बीच में एक जो खाली जगह होता है ना, उस खाली जगह को बोलते हैं एजल। तो उसके, उसी से उसकी रोशनी आ रही है इस तरीके के। It, its beauty seemed to strike the child dumb. और इसका जो सुंदरता है, लगता है कि एक लड़का जो है, एक बच्चा स्ट्राइक पे है। स्ट्राइक का मतलब होता है कि धरने पे बैठा हुआ है, एक बहरा लड़का धरने पे बैठा हुआ है, यानी वो जो सुंदरता है ज्यों का त्यों वहाँ पे बना हुआ है और <clears throat> चमक रहा है। She looked at him with the dreamy gaze of a soul that had been wandering afar star led. करा है यहाँ पे शी लुक्ड एट हिम, वह उसी की तरफ देखे जा रहा था, यानी उसके साथ में जो आ रहा है उसको देखे जा रहा है। With the dreamy gaze, dreamy gaze मतलब स्वप्न भरी, गेज मतलब होता है टकटकी लगा करके, यानी स्वप्न में जैसे कि टकटकी लगा करके देख रहे हैं उसी को देखे जा रही है। ऑफ सोल, अपने हृदय से, that had been wandering afar, जिसे वो ढूंढ रहा था वही उसको सारा मिल रहा था। स्टार लेड, और सारे सितारे वहाँ पे झुके हुए हैं। ओह मिस्टर करवर्ट, करवर्ट कथबर्ट, ओह मिस्टर कथबर्ट, सी विस्पर्ड, वो फुसफुसाते हुए कहती है, mister Cuthbert, that place we came through, यह जगह जहाँ पे हम लोग आए हैं, दैट वाइट प्लेस, यह बिल्कुल ही उजला जगह है। व्हाट वाज इट, यह क्या है? वेल नाउ, अब अच्छा है, ठीक है। You must mean the avenue, आपके मतलब के अनुसार ये एवेन्यू के बारे में आप पूछ रहे हैं। सेड मैथ्यू, मैथ्यू कहते हैं ये एवेन्यू के बारे में आप पूछ रहे हैं। After a few moments profound reflection, यानी थोड़ा देर गहन, गहन चिंतन करने के बाद उन्होंने कहा कि आप एवेन्यू के बारे में पूछ रहे हैं। It is a kind of pretty place, एक प्रकार का बहुत सुंदर सा जगह है। Pretty, oh pretty does not seem to be right word to use, यह ऐसा जगह इसके लिए प्रेटी जो शब्द है यह अच्छा नहीं होगा इसके लिए यूज करना। <coughs> नॉर ब्यूटीफुल, और ना ही ब्यूटीफुल आइदर, ना ही प्रेटी इसके लिए अच्छा रहेगा ना ही ब्यूटीफुल अच्छा रहेगा।
They don't go far enough, वो ज़्यादा दूर गया ही नहीं था। ओह it was a wonderful wonderful wonderful, और चिल्लाते जा रहे हैं, चिल्लाते जा रहे हैं, बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर है। It is the first thing I, यह पहला वस्तु था जो, ये पहला विचार था जो मैंने वहाँ पे देखा। आई एवर सॉ, मैं हमेशा देखता हूँ, that could not be improve upon by imagination, जो मैंने इमेजिनेशन, इमेजिनेशन किया था, जो कल्पना किया था, उसमें कोई भी बदलाव अभी तक नहीं हुआ है। But they shouldn't call that lovely place the avenue, लेकिन वे उसको लवली प्लेस नहीं कॉल करना चाहिए, नहीं बुलाना चाहिए इस एवेन्यू को। देयर इज ए नो, आगे कह रहा है there is no meaning in the name like that, इसका कोई मतलब नहीं निकल रहा है जो इसको पसंद हो। The they should call it, वो उसको बुलाना चाहिए, कैसे बुलाना चाहिए ये बता रहा है। लेट मी सी, मुझे देख करके, that white way of delight, ये जो उजला सा रास्ता है इसे देख करके मुझे काफ़ी खुशी हुई। Isn't that a nice image, imaginative name, इसके लिए कोई काल्पनिक नेम नहीं हो सकता है, काल्पनिक नाम नहीं हो सकता है। Yes death is the right, यहाँ पे डेथ नहीं होना चाहिए था, राइट नेम फॉर इट, इसके लिए कोई अच्छा नाम चूज करो। I know because of the thrill, I know because of the thrill, मैं जानता हूँ क्योंकि मुझे यह रोमांचित करता है। When I hit one a name, जब मैं एक नाम को उठाता हूँ, दैट सूट्स एग्जैक्टली, इसके नाम के साथ तो एक ही जो है ना बिल्कुल सही तरीके से सूट करता है। गिव्स मी ए थ्रिल, जो हमें रोमांचित करता है। Do things ever give you a thrill, do things, क्या ये वस्तुएँ आपको रोमांचित नहीं करता है। मैथ्यू रुमिनेटेड, मैथ्यू जो है रुमिनेटेड करते हैं, कहते हैं वो कि रुमिनेटेड यानी वो थोड़ा सोचते हैं, सोचने विचारने के बाद कहते हैं वेल नाउ यस, अब ठीक है, ठीक है अब, हाँ। It always kind of gives me a thrill to see them ugly white groups that sped up it in the cucumber beds. I hate the look of them. Anyway there is green grapes. कह रहा है यहाँ पे वह थोड़ा सोचने के बाद कहते हैं कि ठीक है अब हाँ, it always kind of gives me a thrill, यह एक प्रकार का है जो कि हमें से रोमांचित करता है, टू सी देम, इसको देखने के बाद हमें रोमांचित करता है। किस प्रकार से? Ugly white groups that sped up in the cucumber beds, कह रहा है कि वैसे बेकार, वैसे कुरूप चीज़ जो ककम्बर यानी खीरे के खेत में खोदते हुए, स्पेड मतलब होता है वैसे लड़का या वैसे लड़की, ऐसे औरत या मर्द जो बहुत ही जो है ना खराब चितकबरा की स्थिति में होता है, यानी उसकी दशा बहुत ही खराब रहती है, कुरूप, तो उसी की तरह जो है ना मुझे रोमांचित करता है क्या। I hate that look of them, मुझे नफरत है उन लोगों को देख करके। एनीवे किसी तरीके से हेयर इज ग्रीन ग्रेप्स, यहाँ पे हम ग्रीन ग्रेप्स के पास आ गए। ओह आई डोंट थिंक, मैं नहीं सोचता, that can be exactly the same kind of a thrill, do you think it can. कह रहा है यहाँ पे आई डोंट थिंक, मैं नहीं सोचता हूँ, that can be exactly the same kind, इसी प्रकार का वह, उसी प्रकार का हो सकता है जो मुझे रोमांचित करता है। Do you think it can, क्या तुमको ऐसा लग सकता है कि ऐसा हो सकता है? क्या तुम ऐसा सोचते हो, क्या आप ऐसा सोचते हो कि ऐसा हो सकता है? ऐसा हुआ क्वेश्चन करती है। आगे कहता है listen to the trees talking in their sleep, उसे सुनो जो सोते हुए, स्लीप करते हुए यानी सोते हुए ट्रीज जो है बातचीत करता है। सी विस्पर्ड, वह फुसफुसाता है, as he lifted her to do, ये यहाँ पे एक ही टू होगा, टू द ग्राउंड, यदि वह ग्राउंड की तरफ लिफ्ट, ग्राउंड से उसको लिफ्ट करता है, उसको उठाता है। What nice dreams they must have, वह किस प्रकार का स्वप्न देखता होगा अवश्य रूप से। Then holding tightly to the carpet bag which contains all her worldly goods, she flowed into the house. Then उसके बाद होल्डिंग टाइटली यानी उसको जोर से कड़े रूप से उसको पकड़े हुए है, जो उसके पास एक बैग था उसको अच्छे तरीके से पकड़ने के बाद जो उसके बैग में वही सारा कुछ रखा हुआ है, जो उसके पास सारी वस्तुएँ थी जो वह घर से लाया था, उसमें जो सारी वस्तुएँ हैं उसको अच्छे तरीके से पकड़े हुए, ऐसा वह कहती है।
तो इसमें एक मोटे तौर पे कहा जाए तो ग्यारह साल की लड़की है, वह कनाडा से आती है और यहाँ वह एक जो है वो अनाथ आश्रय से, अनाथ आश्रम से लाया गया है और वह जिस प्रकार से कल्पना करता है, करती है कि हम वहाँ जाएँगे, ऐसा सुंदरता होगा, ऐसा जो कुछ देखने के लिए मिलेगा, उसके स्वप्न में पहले कभी आता था और ये वास्तविक में इसको बदल गया। वो सारा कुछ देखने के बाद ये रोमांचित होता है, खुश होता है और इसके साथ स्टेशन से जाकर के वो सारा कुछ देखता है। यदि अच्छा लगा तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.